नमस्कार दोस्तों, मैं राधा स्वागत करती हूँ आपके अपने राधे किचन में। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और लजीज चिली पनीर की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी को बनाना। बहुत ही आसान से तरीके से हम इसे बनाएंगे। तो इसके लिए हमने लिया है करीब 400 ग्राम paneer, ये बिल्कुल ताज़ा paneer है। और इसके साथ ही हमने लिया है 2 शिमला मिर्च, 2 प्याज, जिसे मैंने छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। ये देखिए, इस तरीके से हमें सेम साइज़ में कट करना है प्याज को भी। और इसके लिए मैंने लिया है 2 हरी मिर्ची और 10 से 12 कली मैंने लहसुन के लिए। आप चाहें तो इसमें 1 इंच टुकड़ा अदरक का भी ले सकते हैं। हमने लिया है इसमें कॉर्नफ्लोर, उसी के साथ हमने लिया है सफ़ेद तिल, चिली फ्लेक्स लिए हमने, पिसी हुई काली मिर्च ली है हमने, ये विनेगर है, नमक है स्वाद अनुसार लेंगे, लाल मिर्च है और सॉसेस में रेड सॉस लिया है हमने, टमाटो सॉस है, ग्रीन सॉस है, सोया सॉस है और रेड चिली सॉस है। तो चलिए सबसे पहले हमें paneer को बराबर छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कैसा भी रख सकते हैं, बट ये सब एक ही साइज़ में होने चाहिए। इस तरीके से हम इन्हें भी क्यूब्स में कट कर लेंगे। और अब हम इसे एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं, क्योंकि हमें इसे थोड़ा मैरिनेट करना है। इसमें हम मिला रहे हैं स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ मैं इसमें मिला रही हूँ आधी चम्मच से कम थोड़ा सा पिसी हुई लाल मिर्ची और चिली फ्लेक्स और काली मिर्च भी मैं इसी में ऐड कर रही हूँ। और उसी के साथ मैं इसमें मिलाऊंगी 1 से 2, चाहे आप 1 से 2 टेबल स्पून में कॉर्नफ्लोर मिला लीजिए, इतना काफ़ी होता है। और अब हमें इसे अच्छे से इस कॉर्नफ्लोर को इसमें paneer के साथ मैरिनेट कर लेना है, जिससे कि ये चारों तरफ से इक्वली इसमें लग जाए। हमें इन paneer के टुकड़ों को फ्राई करना है। फ्राई आप चाहे तो शैलो फ्राई करिए या आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैं इन्हें इस समय शैलो फ्राई कर रही हूँ। इस तरीके से हमने पैन ले लिया, इसमें मैंने 4 से 5 टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल दिया। आप अपनी पसंद का कोई भी रिफाइंड ऑयल कर ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो स्वाद को बढ़ाने के लिए इन्हें बटर में भी फ्राई कर सकते हैं, मतलब शैलो फ्राई कर सकते हैं। चलिए अब हम paneer के क्यूब्स को पैन में डाल देते हैं। 1-2 मिनट के लिए इन्हें छेड़े ना, अच्छे से इन्हें नीचे से सिकने दें। उसके बाद हम इन्हें अलट पलट कर चारों तरफ से अच्छे से शैलो फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से अगर हम बनाते हैं तो paneer, जो चिली पनीर का टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। एक paneer में एक अच्छा सा क्रंच लगता है और वो स्वाद को काफ़ी बढ़ा देता है। लीजिए, हमारा जो फर्स्ट बैच है वो बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं।
इस तरीके से मैंने सभी paneer के टुकड़ों को निकाल लिया है और ऐसे ही हम हमारा सेकंड बैच भी फ्राई कर लेंगे। अक्सर paneer की जो रेसिपीज़ होती हैं वो बच्चे ही ना बड़े सभी को बहुत पसंद आती है और ये कई तरीके से भी बनाया जाता है। लीजिए दोस्तों, मैंने सभी paneer के टुकड़ों को फ्राई कर लिया है। अब इन्हें हम साइड में रख देते हैं, आगे की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में हमने, मैंने उसी ऑयल को वापस से ले लिया है क्योंकि उसमें काफ़ी ऑयल बच गया था। इसमें मैं सबसे पहले डाल रही हूँ लहसुन और हरी मिर्ची। इन्हें हल्का सा भून लेंगे हम और इसी के साथ मैं इसमें मिला रही हूँ वन टेबल स्पून के करीब सफ़ेद तिल। ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहें तो अवॉइड भी कर सकते हैं। इसी के साथ अब हम डाल देंगे इसमें जो हमने शिमला और प्याज को कट किया है उसको भी हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है, पकाना नहीं है हमें, क्योंकि अगर हम इन्हें पका लेंगे तो इससे स्वाद हमारा बदल सकता है। हल्का सा क्रंच इनमें रहना चाहिए, तो हमें केवल एक से दो मिनट के लिए हम इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसे आप पराठा या पूड़ी या रोटी, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं। लीजिए, इसी के साथ मैं पिसे मसाले में मैंने मिला दिया है लाल मिर्च, स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक मिलाएंगे। और जितने भी हमने जो चारों सॉसेस लिए थे ये सभी मैंने वन वन टेबल स्पून लिया है, वो भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इन्हें अच्छे से हम मिला लेंगे। और उसी के साथ मैंने वो जो विनेगर लिया है वो भी मैं एक टेबल विनेगर, एक टेबल स्पून विनेगर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। सभी को अच्छे से हम शिमला प्याज के साथ मिला लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने paneer फ्राई करके रखे हैं वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाला इस paneer पर भी लग जाए। बच्चों को इस तरीके की रेसिपीज़ बहुत पसंद आती हैं, बच्चे बहुत स्वाद लेकर इस तरीके की सब्जियों को पसंद करते हैं। लीजिए, सबसे आखिर में मैंने इसमें जो हमारा टमाटो सॉस है वो भी ऐड कर दिया है। और आप चाहें तो इसमें हाफ टेबल स्पून चीनी भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। सबसे आखिर में हम इसे थोड़ा सा इसको रिच हैवी लुक देने के लिए मैं इसमें मिला रही हूँ एक चम्मच मैंने लिया है कॉर्नफ्लोर और उसी के साथ मैं इसमें मिला रही हूँ थोड़ा सा पानी। एक टेबल स्पून से कम आप लें, ज़्यादा ना लें। मैंने वन टेबल स्पून ही लिया है और इसमें इसको हम मिला देंगे और अच्छे से अब इसे हम एक मिनट के लिए इसको भून लेंगे, जिससे कि जो हमने वो पानी इसमें ऐड किया है वो अच्छे से पक जाए।
लीजिए दोस्तों, हमारी जो चिली पनीर की जो रेसिपी है वो बनकर बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो इसमें ग्रेवी को बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसे ऐसा ही बनाया है। ये आपके स्वाद के ऊपर है कि आप इसे गाढ़ी गाढ़ा बनाते हैं या पतला बनाते हैं, इसकी तरीको आप किस तरीके से देते हैं। हमारी जो रेसिपी है बनकर बिल्कुल रेडी है। मैंने सबसे आखिर में इसमें धनिया पत्ती और इस थोड़ा सा जो वाइट तिल है वो डाला है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को हमेशा की तरह लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं मिलती हूँ किसी और ऐसी आसान सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।